अलो दोस्तों स्वागत एक बार फिर आपका data fair open cv के इस free course में जहां आज हम बात करने वाले हैं installation of open cv मैंने भी आपको open cv के introduction concept बता है कि कहाँ पर open cv को use करेंगे open cv library क्या है ठीक है it is an open source library for python for creating an application related with images and videos कि जब भी हमें इमेज़ और वीडियो को लेके कोई अप्लिकेशन क्रिएट करना है तो दाट विल गो फार ओपन सीवी लाइबरी तो जलिए देखते हैं इसको किस तरीके सम इंस्ट्रॉल करेंगे ओके एंद मैंने आपको अभी क्लास में बताया था इडिशन आप दो मोस्ट इंट्रेस्टिंग लाइबरी तो वर्क विट इमेज़ेज वीडियो तो अगर हमें ओब्जेक्ट डिटेक्शन पर काम करना है अगर में फेस्ट रिक ओगनाईज़ेशन सिस्टम पर काम करना है ओके तो चलिए इसको इंस्ट्रॉल करते हैं और एक एप्लिकेशन बनाके देखते हैं रिलेटेट विट ओपन सीवी तो सबसे पहले हम इसको इंस्ट्रॉल करेंगे कमांड प्रॉंट में लेकिन जैसे मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि जब भी आपको लाइब्रेरी इंस् ट्रीकेंड 4 पाइचांप लिगिन में आपको विगन बेंक कि आप किसी भी एडिटर को यूज कर सकते हैं लेकिन हमें किसी एक एडिटर को यूज करना-बहाँ पर यहाँ पर हम पाइचा पर फिशन आप देख लित जो कि Python का अपना खुद का एडिटर है तो यहाँ पर हम use करेंगे openCV के लिए but see this one there is an error no module name cv2 तो यह cv2 module को लाने के लिए I need to install python library for openCV ठीक है तो यहाँ पर हम चलते हैं command prompt पे और हम देखेंने वाले हैं how to install openCV ठीक तो यहाँ पर मुझे सबसे पहले यह चेक कर लेना है कि मेरे system पे active internet connection है क्योंकि हम बात करने वाले पी आई पी कमांड की तो हमने पहले भी पी आई पी कमांड को यूज क्या है it is a python installation package command to install any python library कि जब भी आपको किसे library को install करना है so we have we are going to use this pip command तो यहाँ पर हमने लिखा pip install ठीक है openCV pip install openCV-python simply you have to write this is what the name of library openCV-python right and see this one so this still take hardly a minute minute भी ज्यादा बोल दिया मैंने depends on the internet speed for this is what the message I'll get here successfully install openCV-python right जदी मानलो यह command आपके system पे problem देती है तो you can also go for pip3 लेकिन अब में अगर इसको लिखूंगा तो वह बोल देगा already satisfied requirement already satisfied को कि अभी हम install कर चुके है so this is what after installing this openCV अब में यहाँ पर जा कि अगर फिर से लिखता हूं import cv2 import cv2 so see this one there is no error now because this cv2 module is belongs to openCV library और अब हम openCV library को install कर चुके है so that now I can make any application in this python ideally related with an openCV okay so here पर तो हम application बनाएंगे लेकिन बात जब installation की हो रही है तो पहले हम हमारे दोनों editor को ready कर ले and then step 2 पे we are going to create our first image related application using openCV वह में आपको python ideally में भी बता दूंगा and we'll go for pycham also ठीके तो चलिए यह तो बात भी python library sorry openCV library के installation की using pip command right लेकिन अब अगर मुझे यही install करना है in pycham ठीके तो किस तरीके से इसको pycham में install करेंगे यह तो अभी हमने openCV library को install किया pip command को use करके तेकिन इसको pycham में किस तरीके से install करना है यह मैं आपके लिए लेकर आता हूं next lecture में ठीके तो step 1 पर क्या करना है आपको समझ में आया है सबसे पहले ready your system for openCV and then after step 2 पर हम बात करेंगे इसकी application से related code की ठीके तो आई होप छोटा सा लेकिन important video आपको समझ में आया है कि how to install openCV in your system कि अगर आपको openCV लाइबरेरी को install करना है यूजिंग PIP कमांड तो फटा फट इंस्टाल करिए और मैं आप से मिलता हूं next lecture में till then take care बाबाई